सो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है digital growth consultant YouTube channel में, जहां पे हम लोग जानने वाले हैं कि आप कैसे Channel Art बना सकते हैं अपने कुकिंग चैनल के लिए। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग चालू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, यहाँ ऊपर थ्री डॉट में जाना है और यहाँ पे इमेज साइज में जाने के बाद आपको जाना है YouTube channel banner. ओके, तो ये साइज़ सेलेक्ट हो गया, ये Channel Banner का साइज़ है अपना। ओके, फिर इसका जो न्यू टेक्स्ट है इसको हम लोग स्क्रीन से बाहर कर देते हैं। फिर इसके बाद हेक्सागोन वाले आइकन में जाके इंपोर्ट में जाते हैं और यहाँ पे मेरे पास एक पीएनजी है, इस पीएनजी को मैं ले लेता हूँ। ये पीएनजी आपको गूगल में आराम से मिल जाएगा। अगर आप लिखोगे Channel Banner पीएनजी तो हम लोग इसको अब बीच में फिट कर देंगे कुछ इस तरीके से। ओके, तो ये फिट हो गया। अब इसको हम लोग लॉक कर देते हैं। ओके, तो अब ये लॉक हो चुका है। अब इसके बाद हम लोग को क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप हम लोग को इंपोर्ट में जाना है। इंपोर्ट में जाने के बाद मैंने एक इमेज डाउनलोड किया था, ये वाला, ठीक है। तो अपना कुकिंग चैनल है तो हम लोग ये सब इमेज ऐड करने वाले हैं। तो इसको मैं थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूँ और इसको रख देता हूँ पीछे। अब इसका कौन सा पार्ट हम लोग को दिखाना है वो आप देख लीजिए। इस तरीके से आप ऊपर नीचे कर सकते हैं इसको, बट मुझे जो लग रहा है पार्ट मेरे ख्याल से ये ज़्यादा सही रहेगा, तो ये वाला पार्ट मैं रख रहा हूँ और इसको कर देता हूँ लॉक। ओके, अब इसके ऊपर मैं चाहता हूँ एक शेप रहे, वो भी ब्लैक कलर का, जिसका ओपेसिटी कम रहे। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, शेप्स में जाएंगे, इसको हम लोग पूरा फुल स्क्रीन तक बढ़ा लेंगे। ओके, अब इसके बाद हम लोग इसका जो ओपेसिटी यहाँ से कम कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे हम लोग पहले कलर सेट कर देते हैं ब्लैक और इसको सेंड कर देते हैं पीछे इस लेयर के। ओके, अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ओपेसिटी यहाँ नीचे से भी कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे एक ओपेसिटी का आपको ऑप्शन मिल जाता है, इस ओपेसिटी में आपको जाना है और यहाँ से इसके ओपेसिटी को कम कर लेना है। तो आप देख सकते हो, तो मेरे ख्याल से इतना ठीक रहेगा ओपेसिटी। यहाँ पे लॉक कर देता हूँ मैं इसको भी, शेप को। ओके, तो सब लॉक हो चुका है। जो ये न्यू टेक्स्ट है ये लॉक नहीं हुआ है, इसको हम लोग डिलीट ही कर देते हैं। और यहाँ पे अभी ए आइकन में जाके प्लस टेक्स्ट में जाके एक नया टेक्स्ट ले लेते हैं। अब यहाँ पे मैं एडिट करके लिख देता हूँ कुकिंग चैनल। ओके, तो कुकिंग चैनल मैंने लिख लिया यहाँ पे। अब इसके बाद इसका फॉन्ट हम लोग चेंज कर लेते हैं। तो इसके फॉन्ट में मैं जाता हूँ और यहाँ पे इसका फॉन्ट रख देता हूँ यूनिसेंस हैवी। ओके, अब इसके बाद हम लोग इसको बीचों बीच ला देंगे इस बैनर के रिलेटिव पोजीशन से। ओके, बीचों बीच आ गया। अब इसके बाद हम लोग हेक्सागोन वाले आइकन में जाते हैं, शेप्स में जाते हैं और यहाँ पे इसके ओपेसिटी को ज़ीरो करके इसके स्ट्रोक को बढ़ा लेते हैं। ओके, थोड़ा सा, और साइड में इसको बढ़ा लेते हैं।
ओके, अब इसको कुछ इस तरीके से आपको कवर कर देना है। ओके, तो इसके साइड में एक बाउंड्री टाइप का आ गया है। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसका कलर रेड रख देते हैं या फिर जो भी कलर आपको रखना है वो आप रख सकते हो। नीचे कलर में जाके येलो या रेड जो भी है, तो मैं यहाँ पे रेड रख रहा हूँ। और जो इसका स्ट्रोक विथ है थोड़ा सा कम कर दे रहा हूँ, लगभग इतना। ओके, तो इतना मुझे सही लग रहा है, तो इतना हम लोग रखते हैं। इसको थोड़ा सा ऊपर शिफ्ट कर लेते हैं पोजीशन में जाके, पोजीशन थोड़ा ऊपर मैंने कर लिया। अब इसको कर देता हूँ लॉक। अब कुकिंग चैनल जो है यहाँ पे इसका पोजीशन भी हम लोग ऊपर कर देते हैं थोड़ा। ओके, तो ये ऊपर हो चुका है। अब इसके बाद रिलेटिव पोजीशन में जाके इसको बीचों बीच ला देते हैं। ओके, बीचों बीच है। ओके, तो अब ये सही दिख रहा है। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है, कुकिंग चैनल को हम लोग क्या करते हैं, सेलेक्ट करते हैं। यहाँ नीचे कॉपी का ऑप्शन है, आप यहाँ से इसको कॉपी कर सकते हो। और यहाँ पे इसके नीचे कुछ और लिखना होगा तो आप और भी कुछ लिख सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मैं लिख देता हूँ one video every week. Okay, एक minute, one video every week. Okay, ये हमने लिख लिया। इसको कैप्स लॉक में चेंज कर देते हैं। ओके, अब इसके बाद इसका फॉन्ट हम लोग चेंज करते हैं। फॉन्ट में जाके मैं रिसेंट में जाता हूँ और रिसेंट में जाने के बाद यहाँ पे मैं रख देता हूँ ये बिबास रेगुलर। ओके, अब इसके बाद हम लोग को क्या करना है, इसका कलर हम लोग को चेंज कर लेना है। तो कलर चेंज करने के लिए नीचे हम लोग जाते हैं कलर में, कहाँ गया अपना कलर, ये रहा। ओके, यहाँ पे हम लोग रेड रख सकते हैं, येलो रख सकते हैं, ग्रीन वगैरह जो भी आपकी मर्जी हो वो आप रख सकते हो। जैसे कि अभी फॉर एग्जांपल मैं येलो रख देता हूँ। ओके, तो इसका हम लोग क्या करते हैं, स्पेसिंग जो है थोड़ा बढ़ा देते हैं, लगभग इतना। ओके, इसका साइज़ थोड़ा छोटा कर लेते हैं और इसको मैं यहाँ पे रख देता हूँ, थोड़ा बढ़ा लेते हैं अब। ओके, थोड़ा सा हमने बढ़ा लिया है। इसके बाद इसको बीचों बीच ला दो आप, थोड़ा सा और बढ़ाना चाहिए अपने को लगता है। फिर इसको बीचों बीच ला देते हैं। सो आई थिंक अब थोड़ा सा कम करने की ज़रूरत है, बाकी तो सही लग रहा है। फोर्टी फाइव है, थोड़ा सा और कम। ओके, आई थिंक अब बीच में ला के देखते हैं। ओके, अब परफेक्ट लग रहा है, थोड़ा सा ऊपर ला देते हैं। ओके, अब इसके बाद क्या करते हैं, मुझे ये थोड़ा सा कुछ और ऐड करने से ज़्यादा सही लगेगा ऐसा मुझे लग रहा है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, एक तो पहला डिफ्रेंशिएट करने के लिए टेक्स्ट को आप सेलेक्ट, सेलेक्ट करो और इसके बाद शेडो को इनेबल कर दो। ठीक है, पहला तो ये हो गया, थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड से हट के दिखाना है। हालांकि हमने बैकग्राउंड में इसीलिए पीछे शेप ऐड किया था ताकि पीछे वाला बैकग्राउंड डार्क हो जाए और अपना टेक्स्ट अलग से दिखे। तो अब हम लोग इसको डन कर लेते हैं। जो नीचे टेक्स्ट है इसको भी हम लोग सेलेक्ट करते हैं, इसका शेडो में जाते हैं हम लोग, शेडो में जाके इसको इनेबल कर देते हैं।
ओके, हल्का सा बढ़ा दिया हमने शेडो। अब इसके बाद हेक्सागोन वाला आइकन में जाते हैं, इंपोर्ट में जाते हैं और यहाँ इंपोर्ट में जाने के बाद यहाँ पे मेरे पास एक फ़ोल्डर है जहाँ पे एक ये मिल जाएगा मुझे। ओके, तो इसको मैं ऐड कर दूँगा इसके पीछे। अब इसका साइज़ देख लेते हैं कितना रखना है कितना नहीं रखना है, थोड़ा सा छोटा करके कुछ इस तरीके से। ओके, इसका कलर हम लोग रख देते हैं ब्लैक। अब ये कैसे मिलेगा मैं वो भी आप सभी को बता दूंगा। इसको हम लोग पीछे ले लेते हैं, I think अब ठीक है। हम लोग चाहे तो इसका भी ओपेसिटी कम या ज़्यादा वगैरह कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, बट मैं इसको फुल रखूँगा। और जो पीछे का है ये वाला, इसका ओपेसिटी बल्कि मैं थोड़ा सा कम कर दूँगा, ठीक है, लगभग इतना रख देता हूँ मैं। ओके, I think अब सही लग रहा होगा। Cooking channel one video every week. तो इस तरीके से आप कुकिंग चैनल के लिए थंबनेल बना सकते हो। और जो बैकग्राउंड लाया वो मैं, आ, वो मैंने कहाँ से लाया वो आप देख लीजिए। ये अनस्प्लैश से मैंने लिया है। आप ऐसा लिखेंगे फूड बैकग्राउंड इमेजेस तो आपको ये इमेज मिल जाएगा। एंड जो ब्रश है उसका आप लिखोगे brush stroke image, brush stroke image, या फिर पीएनजी आप लिख लो, पीएनजी। ओके, तो इस नाम से आपको सर्च करना है, इमेजेस में जाना है और यहाँ पे आप देख सकते हो इस टाइप के ब्रश स्ट्रोक वगैरह आपको मिल जाएंगे। यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो आराम से। सो I hope आपको आज की इस वीडियो को देखने के बाद क्लियर हो गया होगा कि कैसे आप कुकिंग चैनल का बैनर बना सकते हैं। और कुकिंग चैनल का बैनर बना लेने के बाद अभी और भी वीडियोस आने वाली, इससे पहले फिटनेस का आया था और भी आने वाला है, तो आप हमारे चैनल को Subscribe कर लो, Digital Growth Consultant चैनल को, जिससे आपको ऐसी वीडियोस बार-बार मिलते रहें। तो चलो अब आज की इस वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। Thank you so much everyone आज की इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। और जो मैंने बताया बैकग्राउंड वगैरह और ब्रश स्ट्रोक वगैरह वो आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हो और ये ईजी है। और अगर ना समझ आया हो तो वापस से देखिए और ये वाला बैनर आप बनाइए। So that's it for today's video guys. आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। Thank you so much.